नमस्कार दोस्तों, Exam Sarathi यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम REET 2021 Level 1 की भाषा प्रथम Hindi विषय का कंप्लीट Answer Key देखने वाले हैं, तो वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा। पहले सबसे पहले देखते हैं प्रश्न संख्या 31 से 34 तक, जो कि इस गद्यांश पर आधारित है। प्रश्न संख्या 31 है, विद्वान का स्त्रीलिंग है। विद्वान का स्त्रीलिंग है, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी विदुषी। प्रश्न संख्या 32, एक वचन बहुवचन का सही युग्म है। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी पुस्तक पुस्तकें। प्रश्न संख्या 33, उद्यत शब्द का सही अर्थ है। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी व्याकुल। प्रश्न संख्या 34, बड़े बड़े महात्मा सदैव लोगों की शंकाओं का समाधान करने के लिए उद्यत रहते हैं, वाक्य में कौन सा काल है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी सामान्य वर्तमान काल। प्रश्न संख्या 35 से लेकर के 39 तक इस गद्यांश पर आधारित है। प्रश्न संख्या 35 है, देश शब्द का पर्यायवाची है, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी राष्ट्र। प्रश्न संख्या 36, उत्तम का विलोम है। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी अध्यम। प्रश्न संख्या 37, अपने हित के लिए किया गया कार्य वाक्यांश के लिए एक शब्द है। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी स्वार्थ। प्रश्न संख्या 38, विद्वेष शब्द में उपसर्ग है। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए वी उपसर्ग। प्रश्न संख्या 39, यथाशक्ति में शब्द में समास का प्रकार है। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए अव्ययीभाव समास। प्रश्न संख्या 40, मुहावरे के प्रयोग से बने वाक्य का सही विकल्प चुनिए। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी दोनों भाई खेत के स्वामित्व के लिए लाल पीले हो रहे थे। प्रश्न संख्या 41, Hindi भाषा में मनुष्य अंग होते हैं, वाक्य के मनुष्य अंग होते हैं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए दो। प्रश्न संख्या 42, खुद श्रीमान बैंगन खाने खाए औरों को परहेज बताए, लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? इसका सही जवाब ऑप्शन डी केवल दूसरों को सलाह देना लेकिन उसे व्यवहार में नहीं लाना। प्रश्न संख्या 43, परोपकार में किस संधि का प्रयोग है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी गुण संधि।
प्रश्न संख्या चौवालीस, मुझे विश्वास है कि उन्हें किसी अन्य बंदी से नहीं मिलने दिया जाता था, उक्त वाक्य है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी मिश्र वाक्य। प्रश्न संख्या पैंतालीस, आपका जीवन सुखमय हो, अर्थ भेद के आधार पर यह किस प्रकार का वाक्य है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी इच्छावाचक वाक्य है। प्रश्न संख्या छियालीस, जिस समास में सामासिक पद के दोनों पदों में विशेषण विशेष्य और उपमेय उपमान का संबंध हो वह है। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी कर्मधारय समास। प्रश्न संख्या सैंतालीस, डॉक्टर चंद्रा अदम्य साहस की धनी थी, वाक्य में रेखांकित शब्द में विशेषण है। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी गुणवाचक। प्रश्न संख्या अड़तालीस, निम्नलिखित में से उद्धरण के लिए प्रयुक्त किया जाने वाला चिन्ह है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी। प्रश्न संख्या उनपचास, उस, उस शिक्षा शास्त्री का नाम बताइए जिन्होंने कहा था स्कूल एक बाग है, अध्यापक एक माली और बच्चे पौधे के समान हैं। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी फ्रोबेल। प्रश्न संख्या पचास, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी द्वारा प्रवर्तित बेसिक शिक्षा का एक प्रमुख सिद्धांत है। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी मातृभाषा के माध्यम से शिक्षा प्रदान करना। प्रश्न संख्या इक्यावन, निम्नलिखित में से कौन सी बोलने की योग्यता है? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी आशु भाषण। प्रश्न संख्या बावन, रेडियो अधिगम सामग्री है। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी श्रव्य अधिगम सामग्री। प्रश्न संख्या तिरपन, ध्वनि शब्द वाक्य रचना का ज्ञान देना Hindi शिक्षण का कौन सा उद्देश्य है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी ज्ञानात्मक उद्देश्य। प्रश्न संख्या चौवन, शिक्षक श्यामपट्ट कॉपी या स्लेट पर अक्षरों को लिख देता है और छात्रों को कहता है कि इन अक्षरों को देखकर उन्हें उनके नीचे स्वयं उसी प्रकार के अक्षर बनाएं, यह विधि है। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी अनुकरण विधि। प्रश्न संख्या पचपन, बहुविकल्प सही गलत विषम का चुनाव युगलीकरण रिक्त स्थान की पूर्ति किस प्रकार के प्रश्नों के भेद हैं? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी वस्तुनिष्ठ प्रश्न। प्रश्न संख्या छप्पन, व्याकरण शिक्षण प्रणाली में किस प्रणाली को विकृत रूप में सुगा प्रणाली भी कहते हैं? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी पाठ्यपुस्तक प्रणाली। प्रश्न संख्या सत्तावन, नवीन शिक्षण पद्धतियों में प्रोजेक्ट पद्धति के व्यापक प्रयोग का श्रेय किसको है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए ड्यूवी और किलपैट्रिक को। प्रश्न संख्या अट्ठावन, शिक्षकों को बालक की रुचि का सदैव ध्यान रखना चाहिए। जब बालक की रुचि पढ़ने की ओर नहीं हो तो उसे नहीं पढ़ाना चाहिए, इससे उसके विचारों में बाधा पहुंचती है। पाठ पढ़ाने से पूर्व उन्हें पाठ में बालकों की रुचि पैदा करनी चाहिए। उपयुक्त कथन भाषाई कौशल में किसका है? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी हर्बर्ट का।
प्रश्न संख्या उनसठ, पाठ्यपुस्तकों के उद्देश्य के अंतर्गत पाठ्यपुस्तकें शिक्षक या बालकों के लिए है। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, साध्य नहीं वरन साधन है। प्रश्न संख्या साठ, भाषा शिक्षण में उपयोगी श्रव्य दृश्य साधन है। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, अभिनय। तो दोस्तों ये थी रीट लेवल फर्स्ट भाषा प्रथम Hindi का पेपर का कंप्लीट Answer Key. इसमें 99% जो आंसर, Answer Key जो तैयार की गई है वो शुद्धता के साथ तैयार की गई है। फिर भी कुछ एक क्वेश्चंस के आंसर फाइनल Answer Key में भिन्न हो सकते हैं। तो दोस्तों अन्य सब्जेक्ट्स के Answer Key जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।